Hello everyone, true IAS and PCS में अब दोस्तों आप सभी का स्वागत है। कंटिन्यू करते हैं अपनी Ecology and Environment की डिस्कशन को। चैप्टर 6 हम लोग पढ़ रहे हैं, अलग-अलग तरह की साइकिल्स हम लोग समझ रहे हैं इस चैप्टर के अंदर। कार्बन साइकिल हमने देख ली थी अच्छी तरीके से। आज के लेक्चर में हम सबसे इंपॉर्टेंट साइकिल करते हैं, नाइट्रोजन साइकिल। ये कभी साइकिल हमने बचपन में सुनी थी जब हम kinds of water cycle, carbon cycle और वो सुनते थे सिर्फ। आज हम इसको जवानी में जानेंगे ये है क्या। एंड ट्रस्ट मी, ये बोलना एक एग्जैजरेशन नहीं होगी, लेकिन मैं फिर भी एक इतनी बोल्ड स्टेटमेंट पेश कर रहा हूं कि यूपीएससी के जितने भी सब्जेक्ट्स इमेजिन कर लो और जितने भी टॉपिक, कोई सा भी सोर्सेज, कितनी भी करंट अफेयर की मैगजीन्स, पेजेस, अब उसकी गिनती नहीं है, लेकिन उनमें से जो मैं ये आगे के 3 पेज आपको इस लेक्चर में जो करवाने जा रहा हूं, ट्रस्ट मी, यूपीएससी के 17 सब्जेक्ट्स में से, सारे सोर्सेस में से, सारी किताबों में से, सारे पन्नों में से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो यही है। क्वेश्चन इसके ऊपर पेंडिंग है, लेकिन जिस साल आएगा भी तो 99% लोग इसको आंसर नहीं कर सकते किसी भी फॉर्मेट के अंदर। ये क्वेश्चन बेसिक से बेसिक आ जाए, एडवांस से एडवांस आ जाए, 99% लोग इसको आंसर नहीं कर पाएंगे। बिकॉज जिस डिटेल में, जिस डेप्थ में जाकर हम इसको समझने वाले हैं, इसको आंसर करने के लिए एक छोटा फैक्ट भी अगर एक ट्रैप लेवल के तौर पर प्रेजेंट कर दिया जाए स्टूडेंट्स को, ये क्वेश्चन सबसे आसानी से गलत करवाया जा सकता है यूपीएससी के द्वारा। यहाँ पर एग्जामिनर को दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, वो पहले से ही जानेगा, वो एक शब्द प्रेजेंट करेगा और ऑलमोस्ट 15,000 बच्चे जो कि मेंस की लिस्ट में पहुंचेंगे, उनके भी अगर वो ठीक होंगे तो तुक्के से आंसर वो ठीक होंगे, या फिर वो इस क्वेश्चन को छोड़ के कुछ और ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। Nitrogen cycle as a gaseous cycle सबसे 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूपीएससी का। पेंडिंग है, आ चुका है किसी ना किसी फॉर्मेट में पहले, लेकिन इसको सॉल्व करना हर किसी के बस की बात नहीं है। बाकी टॉपिक्स मैं कहता हूं कि निब्बे निब्बियों वाले होते हैं, ये टॉपिक एक मैच्योर लौंडे और लौंडियों के लिए है। समझते हैं इसको, नाइट्रोजन साइकिल को। एक अर्ली वार्निंग मेरी तरफ से, ये टॉपिक और ये रिकॉर्डिंग जो भी आप लोग देख रहे हो, चाहे यूट्यूब के लोग हो, चाहे फाउंडेशन कोर्स के लोग हो, ये रिकॉर्डिंग आपको 11 टाइम्स देखनी है पूरी जर्नी में। 3 बार तो जो पहला दिन है, जैसे आज मैंने करवाई है, तो विद इन 24 आवर्स 3 बार तो ये रिकॉर्डिंग अभी कवर हो जानी चाहिए। ये topic is just like Laxmikant से पार्लियामेंट करना, जिसको बार-बार आपको देखना पड़ता है। इससे माइन्यूट फैक्ट्स जो भी आप बनाओगे, Ecology and Environment की एक सिंगल चिट्ठा बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन इससे जो भी फैक्ट्स आप जानोगे वो आप सब जगह लिखते चलो।
क्वेश्चन आए ना आए, लेकिन अगर आ गया तो आपका गलत नहीं होगा, वो मेरी गारंटी है। तो मैं आपको एक अर्ली वार्निंग दे रहा हूँ कि 11 बार आपको इसको रिकॉर्डिंग को देखना है और 24 घंटे के अंदर अंदर तीन बार इस रिकॉर्डिंग को देखना है। मैंने आज से पहले ऐसे किसी टॉपिक किसी सब्जेक्ट में एम्फोसाइज नहीं करा, यहाँ कर रहा हूँ तो किसी स्पेशल रीजन से कर रहा हूँ। आपको अभी समझ में नहीं आएगा, आगे चलकर जिंदगी में किसी एक मुकाम पर पहुंच के याद करोगे मुझे कि ये चीज़ नहीं बताते तो उस साल मेंस नहीं लिख पाते। समझते हैं। Apart from carbon, hydrogen and oxygen, living organisms के अंदर एक पर्याप्त मात्रा में पाया जाने वाला अच्छा खासा एक इंपॉर्टेंस वाला जो एक एलिमेंट होता है वो होता है नाइट्रोजन। एक बेसिक क्वेश्चन यहीं से बन सकता है चार ऑप्शन का स्टेट पीएससी में, इनमें से क्या चीज लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाती है? Answer all of the above है। कार्बन भी, हाइड्रोजन भी, ऑक्सीजन को तो कोई भी कर लेगा, लेकिन ऑब्वियसली बात है कोई एग्जामिनर पागल तो है नहीं कि ऑक्सीजन के कंटेंट को आपको इतना ईजिली करने देगा। ऑप्शंस वो कुछ ऐसे बनाएगा कि आप फंस कर रह जाओगे दो से तीन ऑप्शंस के अंदर। और नाइट्रोजन भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर इंक्लूडिंग जानवरों का शरीर और मानव शरीर के अंदर पाया जाता है। जिसको नहीं पता कोई बात नहीं, जान जाओ। दूसरा, नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन एक कॉन्स्टिट्यूएंट है, बना है वो काफी सारी चीजें उसके अंदर होती हैं। एमिनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं, हॉर्मोन्स भी होते हैं, क्लोरोफिल होता है और बड़े सारे विटामिन्स होते हैं। ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास की जो बायोलॉजी की जो एनसीईआरटीज होती है, या फिर छोटी एनसीईआरटीज में प्रॉपर तो नहीं दे रखा, लेकिन एनसीईआरटीज की जो रेफरेंस बुक्स होती हैं लाइक नाइन टेंथ की लखमीर सिंह और मंजीत कौर, वहां पर आपको ये वाला फैक्ट मिल जाएगा। खैर छोड़ो उसको, आगे बढ़ते हैं। जो प्लांट्स हैं, हाँ इसमें एक बात और इंपॉर्टेंट, ये जो नाइट्रोजन है ना, इसमें हार, इसमें हार्मोन्स होते हैं, ये वाली बात याद रखना, ठीक है। आ, आ, आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात करते हैं और आगे देखो क्या होता है, पेड़ पौधों को ना नाइट्रोजन चाहिए होता है। अब यहां से मैं यहां से हम अपनी कहानी स्टार्ट कर रहे हैं नाइट्रोजन साइकिल की। पेड़ पौधों को नाइट्रोजन चाहिए होता है। नाइट्रोजन क्यों चाहिए होता है? सिंपली खाना बनाने के लिए, राइट अनुज, मानते हो ना इस चीज को कि नाइट्रोजन जो है प्लांट्स के द्वारा as a consumption material, food element use करा जाता है, है ना, वो बनाने के लिए।
अब जो प्लांट्स होते हैं, जो प्लांट्स होते हैं वो क्या है कि नाइट्रोजन चाहिए उनको, नाइट्रोजन चाहिए है, लेकिन वो नाइट्रोजन ना लिमिटेड मात्रा में अवेलेबल है, कुदरत के अंदर नहीं। इस लेक्चर में मेरे शब्दों पे खास तरीके से ध्यान देना, कुदरत, कुदरत में कम अवेलेबल नहीं है। प्लांट्स यहाँ पर जो कंपीट कर रहे हैं, जो मिट्टी में नाइट्रोजन अवेलेबल है वो लिमिटेड मात्रा के अंदर अवेलेबल है, कुदरत में है कि नहीं लिमिटेड मात्रा में, ये अभी हम आगे देखेंगे। और प्लांट्स का लगातार ना झगड़ा होता रहता है माइक्रोब्स के साथ। वो कहता है हमें ये नाइट्रोजन चाहिए, प्लांट्स कहते हैं हमें ये चाहिए। अब ये माइक्रोब्स क्या होते हैं? माइक्रोब्स माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ही होते हैं। एट्थ क्लास की साइंस में जैसा आप, आपने पढ़ा होगा, micro, micro, micro micro organisms ही होते हैं जो इतने टाइनी लिविंग थिंग्स होते हैं, हमारे आसपास होते हैं, लेकिन they are too small to be seen with a naked eye. नंगी आँखों से विदाउट यूजिंग अ माइक्रोस्कोप आप इनको नहीं देख सकते जनरली। इसका मतलब मिट्टी में प्लांट्स हैं, प्लांट्स कभी हवा में तो झूलते नहीं हैं। ज़्यादातर प्लांट्स जो हैं, अगर हम टेक्निकलिटीज में ना जाएं कि आपका फ्लोटिंग प्लांट्स भी तो होते हैं, ऐसे प्लांट भी तो होते हैं, वैसे भी तो होते हैं, जनरली हर एक प्लांट 99% केसेस में मिट्टी का होता है। पौधा मतलब उसके साथ मिट्टी होगी। अगर हम इस चीज़ को पकड़ के जाएं और इस चीज़ के ऊपर शक ना करें कि प्लांट जो हैं उनको मिट्टी की ग्रोथ की ज़रूरत नहीं है, ऐसा बहुत कम केसेस के अंदर होता है। लेकिन पृथ्वी पर जब हम जानते हैं कि पेड़ और पौधों की बात करते हैं तो उसके साथ साथ मिट्टी, कोई पार्क, कोई गमला, ऐसी चीज़ें हमारे दिमाग में आती है कि मिट्टी तो होगी। तो नाइट्रोजन जो है वो एक लिमिटिंग न्यूट्रिएंट है नेचुरल इकोसिस्टम्स के लिए और एग्रीकल्चरल इकोसिस्टम्स के लिए। नेचुरल कैसे? जब कुदरत के अंदर जो पेड़ पौधे होंगे इकोसिस्टम के अंदर, और एग्रीकल्चर में अगेन जो क्रॉप्स वगैरह होंगे, again they will be in the form of some plants only. पेड़ पौधे इसका मतलब मुशक्कत करते हैं क्योंकि उनको नाइट्रोजन की किल्लत होती है। नाइट्रोजन के सामने वो भिखमंगों की तरह बिहेव करते हैं, लेकिन वो आदी हैं इस चीज़ के, उनको लत लगी हुई है कि नाइट्रोजन तो उनको चाहिए ही चाहिए है, और लिमिट और लिमिटेड है नाइट्रोजन अवेलेबल। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं, कुदरत में, नेचर में नहीं, मिट्टी में। अब एक बारी हम ना थोड़ा सा इस टॉपिक को करते हुए हम हर एक चीज में फ्लोट करेंगे, लाइक Ecology Environment तो है ही सब्जेक्ट, थोड़ा सा हम फ्लोट करेंगे अपनी, अ, नॉलेज को लेकर जाएँगे बायोलॉजी में भी और केमिस्ट्री में भी। फिजिक्स का यहाँ कोई रोल नहीं है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ज्योग्राफी और Ecology, ये चारों साथ एक नाव पर सवार करेंगे। हम अब थोड़ा सा केमिस्ट्री की फील्ड में एंटर करते हैं।
नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन दो नाइट्रोजन एटम्स की तरह एग्जिस्ट करता है। मतलब उसका जो नेचर है ना एग्जिस्ट करने का, वो दो नाइट्रोजन एटम से मिलकर जनरली एक नाइट्रोजन एलिमेंट बना होता है। नाइट्रोजन ना, नाइट्रोजन जो है ये आपस में जो दो नाइट्रोजन एटम्स होते हैं वो ट्रिपल को ट्रिपल कोवैलेंट बॉन्ड से ज्वाइंट है। अब ये क्या होता है, कोई भी दो एटम्स, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, एक एटम ये, दूसरा एटम ये, ठीक है, मतलब दो नाइट्रोजन एटम्स हमें दिख रहे हैं, नंबर वन, नंबर टू। कभी भी जब दो एटम्स तीन इलेक्ट्रॉन के पेयर शेयर करते हैं, अब अगेन टेक्निकलिटीज में ज्यादा नहीं जाएँगे, केमिस्ट्री एज अ ऑप्शनल ना मेरा है ना आपका बनने दूँगा मैं, जितना बोल रहा हूँ बस उतना भी सुन लो, जितनी इसकी जरूरत है आने की उससे ज्यादा ही करवा दूँगा। जब दो एटम्स तीन इलेक्ट्रॉन के पेयर शेयर करते हैं उसको हम लोग कहते हैं ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। केमिस्ट्री में यह देखा गया है नाइट्रोजन की जो फैमिली होती है, अभी मैं बताऊँगा इसकी फैमिली क्या है, जैसे आप ये अलग-अलग वर्ड्स देखोगे, N O, N O two, N two O, फलाना ढिकमा जो भी है, इसको हटाओ अभी। नाइट्रोजन की जो फैमिली है वो ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड में ही एग्जिस्ट करती है। अब आप कहोगे ये तीन डैश क्या है सर? ये जो तीन डैश है ना, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड को दिखाने का एक तरीका होता है केमिस्ट्री में, तीन डंडे मारना। एक सिंबल तो चाहिए ना ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड को दिखाने के लिए, ऐसा हर किसी में तो मिलता नहीं है, गिने चुने एलिमेंट्स में मिलता है। नाइट्रोजन की फैमिली में ऐसा होता है कि दो नाइट्रोजन एटम्स जब भी आपस में नाइट्रोजन की फैमिलीज में मुलाकात करते हैं तो वो तीन इलेक्ट्रॉन के पेयर्स आपस में शेयर करते हैं, जिसको टेक्निकलिटी में एक, दो, तीन और इस पूरे डायग्राम को हम लोग कहते हैं ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, क्या कुदरत हमें नाइट्रोजन देती है? और अगर देती है तो वो आता कहाँ से है? Again this can become a question, और जो कुदरत का देने का तरीका है उसके ऊपर भी क्वेश्चन आ, आ सकता है। हो सकता है आप, आप इस नॉलेज को पहली बार गेन कर रहे हो जो मैं बोलने जा रहा हूँ। कुदरत के अंदर, कुदरत के अंदर नाइट्रोजन पर्याप्त मात्रा में अवेलेबल है, बहुत ज्यादा अवेलेबल है। किस दो फॉर्मेट में मेनली हमें देखने को मिलता है कि पृथ्वी पर एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन आ गया है? जब बिजली कड़कती है जोर की और बिजली अलग-अलग जगहों पर पड़ती है तब, और दूसरा अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस जो होती हैं सूरज से वहाँ पे। ये दो प्रक्रियाएँ, बिजली कड़कना और अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस आना, अल्ट्रावायलेट रेज आना, ये एनर्जी प्रोवाइड करती हैं नाइट्रोजन को नाइट्रोजन को मतलब पृथ्वी पे पहले तो ये नाइट्रोजन लाती है, और लाइटनिंग और अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस नाइट्रोजन को एनर्जी भी प्रोवाइड करती है कि वो कभी के कभी कभार नाइट्रोजन कन्वर्ट हो जाता है। नाइट्रोजन कन्वर्ट होता है उसके ऑक्साइड्स में, यानी कि ऑक्सीजन एज अ मॉलिक्यूल को साथ में लेकर चलता है नाइट्रोजन, फिर अपने नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देता है लाइटनिंग और ultraviolet radiation into nitrogen oxides. अब नाइट्रोजन ऑक्साइड्स जो होते हैं, ये जो कन्वर्टेड होती है, तीन फॉर्मेट के अंदर बेसिकली हमें देखने को मिलते हैं, और भी होते हैं, लेकिन जनरली जो लाइटनिंग और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से मिलने वाली एनर्जी से जो नाइट्रोजन नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, वो ऑक्साइड्स की तीन प्रजातियां हैं। एक है एनओ, नंबर वन है एनओ। एनओ का मतलब होता है, ध्यान से सुनना, नाइट्रिक ऑक्साइड। नाइट्रिक ऑक्साइड, एक और इसका नाम होता है नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। दूसरा NO2। NO2 का मतलब होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। N2O तीसरा N2O, इसका मतलब होता है नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड मतलब ये तो हमने नाम देख लिए, दे रखा था तो हमने पढ़ लिया। नाइट्रिक ऑक्साइड या नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड है NO, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है NO2, N2O है नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड आपने देखा है हाउसफुल मूवी के अंदर, जो पार्ट वन है हाउसफुल मूवी का, हाउसफुल मूवी के अंदर लास्ट सीन चल रहा होता है इसका, पहला पहला वाला पार्ट है जिसमें लारा दत्ता, रितेश देशमुख भी है। क्वीन एलिजाबेथ के सामने कुछ अवार्ड सेरेमनी जो चल रही होती है, ये बंदे होते हैं, ये नाइट्रस ऑक्साइड का सिलेंडर जो है भर रहे होते हैं गैस वगैरह और लीक हो जाती है। क्या होता है इससे असर, शारीरिक प्रक्रिया क्या उत्पन्न होती है, ये अभी हम देखते हैं इस मूवी के अंदर इस सीन से। अच्छी भला सब लोग सीरियस मोड में है, सेरेमनी चल रही है, ठीक है। अब हंसी छूटने लग गई इससे। नहीं हंसना नहीं चाह रहे, कोई मजाक नहीं चल रहा है, लेकिन ये जो गैस है इसकी वजह से हंसी छूट रही है और पूरी पार्टी के अंदर सब लोग बौखला रहे हैं। सीरियस बात भी करना चाह रहे हैं तब भी हंस रहे हैं, गुस्से वाली बात भी करना चाह रहे हैं तब भी हंस रहे हैं। इनकी हंसी निकले चली जा रही है, ये गुस्सा कर रहा है लेकिन फिर भी हंस रहा है।
स्टेट पीएससी में इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है और ये अगर आ गया तो इसको भी बच्चे सॉल्व नहीं कर पाएंगे कि N O, N O two, N two O इनमें से किसको लाफिंग गैस कहा जाता है। नाइट्रोजन, नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है लाफिंग गैस, जिसका सिंबल होता है एन टू ओ। यही है, इसमें आप चाहकर भी अपनी हंसी जो है वो रोक नहीं सकते, ठीक है, वो आपको हंसी होती रहती है। जैसा आप यहां पर देख रहे हो कि जो लोग सीरियस भी बात करना चाह रहे हैं, कुछ भी करना चाह रहे हैं, वो हंसी, वो हंसते ही चले जा रहे हैं। वापस आते हैं। हम्म। तो ये हमने समझा नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के अलग-अलग वेरिएंट्स। अब ये तो हो गई कुदरत की बात। इंसानी प्रक्रिया से क्या नाइट्रोजन आता है धरती पर? जी हाँ होता है, मतलब, अ, पैदा होता है क्या धरती पर? जी हाँ। इंडस्ट्रियल कंबशंस, जंगलों में आग लगना, गाड़ियों से धुआं वगैरह निकलना, और जो पावर जनरेटिंग स्टेशंस होते हैं, ये भी एक मेजर सोर्स है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के, यानी कि N O, N O two, N two O, nitric oxide, nitrogen dioxide, nitrous oxide, जिसको लिख देता हूं मैं यहां पर, इसी को कहा जाता है लाफिंग गैस। और इसका अभी आपने ट्रेलर देखा हाउसफुल वन की मूवी से। अब देखो इस सेशन के अंदर मैंने, मैं आपको कुछ लाइव दिखाता हूं। मैं ग्रुप पे कुछ फोटो सेंड कर रहा हूं, I just need thirty seconds, और उसको देखते हैं जरा हम। मैंने बेसिकली अंगीठी जलाई हुई है, जिसमें ज-, जो अंगीठी मैंने जलाई हुई है कोयले की मदद से, कोल। ये जो कोल को हम जलाते हैं, इससे भी नाइट्रोजन प्रोड्यूस होता है। और आगे चलकर इसी चैप्टर के अंदर ये वाली बात मैंने अभी तो आपको बता दी, आगे चलकर इसी के ऊपर अभी हम क्वेश्चन देखेंगे कि क्या इनमें से नाइट्रोजन ऐड होता है, इनमें से किसी में अगर कोई कोयला वगैरह जलता है। अब जब यहाँ पर बात आ रही है कि फॉरेस्ट फायर या फिर इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस या फिर पावर स्टेशंस, तो कोल तो उधर एक मेजर फ्यूल है ही, कोल तो इधर एक मेजर फ्यूल है ही फिर इन सब प्रक्रियाओं में। यानी कि, यानी कि अगर मैं आपको एक चीज प्रेजेंट करूं अभी लाइव सामने, I am burning this coal, ये कोल बर्न हो रहा है। क्या ये नाइट्रोजन ऐड कर रहा है? जी हाँ, बिल्कुल कर रहा है। इसको याद रखना, इससे तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा कि अगर आपने ये लाइफ मेरे को देखा और रिकॉर्डिंग्स जब देखोगे, ठीक है। अब हमें एक नेचर समझ में आ गया कि कुदरत में एक तो कुदरत खुद और इंसान नाइट्रोजन प्रोड्यूस करते हैं अलग-अलग प्रक्रियाओं से, ठीक है। वन एक उसमें से एक मेजर सोर्स है कोयला। हम वापस करते हैं प्लांट्स के दुखड़े पर आते हैं। प्लांट्स एक दुख व्यक्त कर रहा था हमसे, पेड़ पौधे, कि जब अभी हमने एक चीज देखी इतना पर्याप्त मात्रा में कुदरत के अंदर नाइट्रोजन अगर अवेलेबल है, ये पेड़ पौधे फिर भी भिखमंगे क्यों हैं? इनका दुखड़ा क्या है, इनका क्या रोना है हर बात पे? इनके लिए फिर ये चीज क्यों लिखी हुई थी कि इनके लिए नाइट्रोजन एक लिमिटेड, लिमिटिंग न्यूट्रिएंट है, ये लिमिटेड वे में ही उस न्यूट्रिएंट को अब्जॉर्ब कर सकते हैं, चाहे फिर वो नेचुरली कैसा भी इकोसिस्टम हो, नेचुरल हो, एग्रीकल्चर हो, दोनों जगह में पेड़ पौधे, प्लांट, प्लांटेशन, क्रॉप्स, ये सब तो मिलेंगे। वो इस वजह से पहले उसके लिए एक प्रक्रिया समझनी पड़ेगी हमें, नाइट्रोजन फिक्सिंग। राइटर हमसे ये कह रहा है, और मतलब राइटर क्या, विज्ञान हमसे, विज्ञान हमें ये चीज़ बताती है, साइंस हमें ये चीज़ बताती है कि एटमॉस्फेयर के अंदर नेचुरल वे से अगर हम प्रकृति को देखें अगर अपनी, और उसमें से भी अगर हम एटमॉस्फेयर को देखें तो यहाँ almost unlimited amount of supply है नाइट्रोजन की। There is an inexhaustible supply of nitrogen in the atmosphere. तो फिर भैया प्लांट्स का क्या दुखड़े हैं, ये पेड़ पौधे क्यों रोना मचा रखा है इन्होंने? जिस फॉर्म के अंदर एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है ना, वो फॉर्म पसंद नहीं है प्लांट्स को। एक पर्सन है, वो दारू का आदी है, दारू की लत लग रखी है। अब बचपन में हमने पढ़ा था साइंस में, दसवीं क्लास में, साले को इथाइल अल्कोहल पिलाएँगे तो पता चला सोते ही सोते मर जाए, अंधा हो जाए, सडन डेथ भी हो सकती है। दारू पिएगा लेकिन चालाक है, इथाइल अल्कोहल नहीं पीनी उसको, उसको अलग अल्कोहल पीनी है। Old Monk, Red Label, Black Label, Kingfisher.
उसको लेकिन इथाइल अल्कोहल नहीं पीनी। सिमिलरली प्लांट्स के भी यहाँ पर कोई नखरे हैं। एटमॉस्फेयर के अंदर जो पर्याप्त मात्रा में जो नाइट्रोजन अवेलेबल है, जब प्लांट्स इसको कंज्यूम करते हैं तो उनको उल्टी हो जाती है। इनको इस फॉर्मेट में पसंद ही नहीं है। एक बच्चा है, रोता रहता है, मुझे ये सब्जी नहीं खानी, वो सब्जी नहीं खानी। उसकी माँ उसमें मैगी मसाला बना देती है, चाट मसाला डाल देती है और उसका तड़का लगा के जब चटपटा सा स्वाद उसको आता है तो वो सेम सब्जी को खा लेता है। यहाँ पर प्लांट को नाइट्रोजन चाहिए है, लेकिन कह रहे हैं फीका फीका सा है, चाट मसाला नहीं है उसके अंदर, मैगी मसाला नहीं है। अब मम्मी भी ये कहती है खाना है खा, नहीं खाना है मत खा। प्लांट्स के साथ भी कुछ यही है, लेकिन फिर माँ एक टाइम पर आकर समझा लेती है कि कोई बात नहीं, चल तू जैसा बोल रहा है मैं वैसा बना देती हूँ, कम से कम खा तो लेगा। प्लांट्स के लिए भी ऐसे कुदरत एक दया भावना वाली चीज़ें सप्लाई कर देती है। और यहाँ पर जो प्लांट के जो केयर टेकर हैं, जैसे हमारी माँ हमारे लिए होती है, सेम सब्जी को वो एक चटपटा स्वाद देकर हमें खिलाने के लिए रेडी है। सिमिलरली यहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं उनके जो केयर टेकर, जो गार्जियन हैं, जो उनसे प्यार करते हैं, वो काम करेंगे। जिस मिट्टी के अंदर वो पेड़ पौधा खड़ा है वो है उसका परिवार, और उस परिवार में होंगे कुछ माइक्रोब्स, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। जिस एलिमेंटल फॉर्म में कुदरत में एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में, वो प्लांट डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते और बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी यूज नहीं कर सकते। हमें क्या करना पड़ता है, जब चीजें बिगड़ जाएं उसको फिक्स करना पड़ता है। बच्चा रोटी नहीं खा रहा था कि सूखी सूखी सब्जी है, हमने उस सब्जी को फिक्स कर दिया उसके अंदर मैगी मसाला और चाट मसाला डालकर। सिमिलरली प्लांट कह रहे हैं ये नाइट्रोजन अगर एटमॉस्फेयर से दोगे तो हम नहीं लेंगे, हमें वॉमिटिंग होती है इसको देखकर। अब इसको फिक्स करना पड़ेगा। फिक्स कैसे करेंगे? इसको अलग-अलग फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें, और हम वो देखेंगे वो अलग-अलग फॉर्मेट कैसे कन्वर्ट होगा, कौन उसको बनाएगा, घर में कौन प्यार करता है ज़्यादा, चाची ज़्यादा प्यार करती है, बुआ ज़्यादा प्यार करती है, माँ ज़्यादा प्यार करती है, कौन करेगा ऐसा। तो अलग-अलग प्रकार की सब्जियां बनेंगी प्लांट के लिए। सब्जी खिलानी उसको नाइट्रोजन ही है, लेकिन इसके अंदर चाची डाल देगी मैगी मसाला, बुआ डाल देगी चाट मसाला, और माँ हो सकता है कि तड़का लगाकर एक अलग से ही स्वाद दे दे। तो ये जो चाट मसाला, मैगी मसाला और तड़का लगाने वाली जो बात है, इसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं अलग-अलग नाम, अमोनिया, नाइट्राइट्स एंड नाइट्रेट्स।
क्योंकि प्लांट के नखरे हैं, उसको ऐसे कंज्यूम नहीं करना है यहाँ पर। तो ठीक है, कोई ना कोई तो घर परिवार में प्यार करता है, तो तीन औरतें उससे प्यार करती हैं और एक कन्वर्ट करेंगी अलग अलग फॉर्म में, और फिर प्लांट को एक नए फ्लेवर देके परोसा जाएगा ये चीज़। थ्योरेटिकली बात बात करें अगर, तो जो हम आगे वाले पन्नों के अंदर जो पढ़ने जा रहे हैं वो इस बात को पढ़ने जा रहे हैं, नाइट्रोजन साइकिल यहीं पर खत्म हो जाता है ये टॉपिक इतना। घर का सारा काम खत्म हो गया, जैसे माँ कहती है तेरे तो नखरे ही खत्म नहीं होते, तुम्हें स्पेशल बनाकर खिलाओ, तो ये नहीं खाना मुझे, वो नहीं खाना। नाइट्रोजन साइकिल का टॉपिक यहीं खत्म हो जाता। बस प्लांट के जो नखरे हैं कि मुझे ऐसा नहीं खाना वैसा नहीं खाना, मैं डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से नहीं खाऊंगा, मेरे लिए स्पेशल ऑर्डर करवाओ। हमें नाइट्रोजन जो है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा अमोनिया के अंदर या अमोनियम आयंस के अंदर, उससे और ज़्यादा कन्वर्टेड फॉर्म में होगा वो नाइट्राइट या नाइट्रेट की फॉर्म में, और फिर जाकर कुछ प्लांट को मिल जाएगा, कुछ कुदरत में वापस लौट जाएगा। और ये साइकिल नंबर वन से होते हुए नंबर फोर तक जाते हुए कंप्लीट हो जाएगी ऐसे, क्योंकि नाइट्रोजन से शुरुआत करी थी और नाइट्रोजन तक पहुंच गई ये साइकिल। अब इसी को थोड़ा सा हमें एक टेक्निकल वे में समझना है कि ये होगा कैसे, क्योंकि प्लांट के नखरे हैं। अब कौन सबसे पहले जाएगा किचन तक और कैसे खाना बनेगा प्लांट के लिए। ये हो गया आपका इंट्रोडक्शन। मैं इस डायग्राम के ऊपर एक अलग से टाइम देना चाहता हूं और इसके एसोसिएटेड चीजों पर, जिसके बारे में हम बात करेंगे अगले लेक्चर में। Thank you very much for discussion.